मेरे सभी किसान भाइयों को मेरा नमस्कार। मेरा नाम है नितेश जैन और आप सबका स्वागत करता हूं मैं Anaaj के इस ऑफिशियल YouTube चैनल पे। दोस्तों, इस वीडियो में हम आपको जानकारी देंगे UPL कंपनी के Lagam दवाई के बारे में। Lagam, जिसको कि हम kharpatwarnashak भी कहते हैं, जिसको कि हम आसान भाषा में कचरे की दवाई के नाम से भी जानते हैं। इस वीडियो में हम आपको Lagam दवाई की तमाम चीजों के बारे में बताएंगे कि ये Lagam दवाई आपको कौन-कौन सी फसल में उपयोग लेनी है, इसका टेक्निकल नाम क्या है, इसकी आपको क्या मात्रा लेनी है, इसका डोज क्या है वो बताएंगे, और ये कौन-कौन से कचरों को मारती है इसके बारे में भी हम आपको जानकारी देंगे। इसका मूल्य बताएंगे कि इसकी क्या रेट है बाजार में और इसके करते समय आपको क्या-क्या सावधानियां रखनी है ये भी हम आपको बताएंगे। तो दोस्तों, अगर अभी तक आपने हमारे वीडियो को लाइक नहीं किया हो तो प्लीज हमारे वीडियो को लाइक कर लीजिए और हमारे साथ ऐसे ही बने रहिए। आइए शुरुआत करते हैं इस वीडियो की। दोस्तों, जो पहली जानकारी है कि इस दवाई को आप सोयाबीन, दलहन, मूंगफली की सभी फसलों में काम में ले सकते हैं कचरा मारने के लिए। अगर हम इसकी दूसरी जानकारी के बारे में बात करें तो इसका टेक्निकल नाम है Imazethapyr 10% SL। दोस्तों, ये जो हरे रंग का डब्बा है इसके अंदर तीन दवाइयां निकलेगी, अमोनियम सल्फेट, Imazethapyr, चिपकू। इन तीनों दवाइयों का आपको अच्छे से एक बाल्टी में घोल कर लेना है, डंडी से बढ़िया हिला लेना है और उस घोल का 300 से 400 एमएल आपको लेना है, 150 लीटर पानी में मिलाना है और ये एक एकड़ के लिए आपकी घोल तैयार हो जाएगा। एक एकड़ में आप इसको बढ़िया से स्प्रे करें। और अगर इसको कचरे की बात करें तो ये कौन-कौन सा कचरा मारती है दोस्तों, ये दूधी, बोखना, जंगली चौलाई, मोथा, सावा, छोटी दूधी आदि तमाम कचरों को बढ़िया से नियंत्रण करती है, बढ़िया से नष्ट करती है। दोस्तों, अगर इसके उपयोग के समय के बारे में बात करें तो फसल रुपाई के 20 दिन बाद आपको इसका उपयोग करना है। आपको बहुत बेहतरीन परिणाम 5 से 7 दिन के अंदर ही नजर आ जाएगा। और इसके मूल्य के बारे में बात करें तो दोस्तों 850 से 900 रुपए में ये आपको आसानी से उपलब्ध हो जाएगी, जो कि एक बहुत मिनिमम अमाउंट है। अगर दवाई करते समय और सावधानियों के बारे में बात करें तो दोस्तों, पहली बात, दवाई को त्वचा से दूर रखना है, बच्चों से दूर रखना है और खाली पेट हमको खेत में नहीं जाना है। हमें पहले पूरा बढ़िया से खाना वाना खा के उसके बाद में ही स्प्रे करने जाना है। भूखे पेट दवाई नहीं करनी है। हवा से विपरीत दिशा में भी हमें दोस्तों दवाई नहीं करनी है, वरना जो दवाई का स्प्रे है वो हमारे चेहरे पे और हमारी बॉडी पे आ जाएगा, जिससे हमें प्रॉब्लम होगी। और मास्क और हाथों के दस्तानों का उपयोग जरूर करना है दोस्तों। ये थी Lagam दवाई के बारे में तमाम जानकारी। आगे का जो हम वीडियो लेकर आएंगे वो लेकर आएंगे बीएसएफ कंपनी के परशूट दवाई के बारे में, जो भी एक kharpatwarnashak दवाई है और बहुत ही कारगर दवाई है कचरे को नियंत्रण करने में। तो अगर आपको ये वीडियो अच्छा लगा हो तो हमारे वीडियो को लाइक करिए, हमारे चैनल को सब्सक्राइब करिए और नोटिफिकेशन का बटन दबाइए ताकि आने वाले तमाम वीडियो की जानकारी आपको मिलती रहे और आपका और हमारा साथ ऐसा ही बना रहे। दोस्तों नमस्कार।